नमस्कार, मैं सिमरन तिरवार अभय न्यूज के 5 दिसंबर रविवार शाम के बुलेटिन में आप सभी का स्वागत करती हूँ। चलिए देखते हैं आज दिन भर की कुछ खास खबरें।
इस बुलेटिन के प्रायोजक हैं आर के निवास बाय are के डेवलपर्स। शानदार घर खरीदें अब अपने बजट में। 20 महीने बाद सोमवार से महाकाल मंदिर के गर्भगृह में आम आदमी प्रवेश कर सकेंगे। प्रायोगिक तौर पर शुरू हो रही इस व्यवस्था में भीड़ के मुताबिक गर्भगृह में प्रवेश दिया जाएगा, यानी कम भीड़ होने पर गर्भगृह तक श्रद्धालु जाएंगे और अधिक भीड़ होने पर बाहर से दर्शन करने होंगे। भीड़ होने पर वही दर्शनार्थी मंदिर के गर्भगृह में जा सकेंगे जो 1500 रुपए की रसीद कटाएंगे। रविवार को महाकाल मंदिर प्रबंध समिति ने मंदिर की दर्शन व्यवस्था की जानकारी साझा की। इसके मुताबिक गर्भगृह में प्रवेश बंद रहने के दौरान 1500 रुपए की रसीद कटाने पर प्रवेश दिया जाएगा। एक रसीद पर 2 लोग गर्भगृह में प्रवेश करेंगे। लघु रुद्र की रसीद पर 3 और महारुद्र की रसीद पर 5 लोगों को गर्भगृह में प्रवेश की अनुमति रहेगी। इनके अलावा अगर किसी अन्य सदस्य को गर्भगृह में ले जाना होगा तो उसके लिए 1000 रुपए की रसीद कटानी होगी। इसी तरह मंदिर के पुजारी और पुरोहित एक दिन में 1500 रुपए की 3 रसीद और लघु रुद्र की 2 रसीद कटवाकर अपने यजमानों को मंदिर में ले जा सकेंगे। पुजारी पुरोहितों के यजमानों को रोजाना सुबह 6:15 से 7:15, दोपहर 1 से 3 और रात 8 से 9 बजे के बीच प्रवेश दिया जाएगा। प्रोटोकॉल दर्शन व्यवस्था के तहत भी गर्भगृह में प्रवेश के लिए 1500 रुपए की रसीद कटाना जरूरी होगी। मंदिर गर्भगृह में पूजन, अभिषेक, आरती, दूध, फूल, प्रसाद या पूजन सामग्री ले जाना प्रतिबंधित होगा। रसीदधारी श्रद्धालु गेट नंबर 4 से प्रवेश करेंगे। वह विश्राम धाम, सभा मंडपम, चांदी द्वार से होते हुए गर्भगृह में जाएंगे। जलाभिषेक कर वह जल द्वार से बाहर निकलेंगे। प्रवेश बंद रहने के दौरान रसीदधारी दर्शनार्थियों को ड्रेस कोड का पालन करना अनिवार्य होगा। इसमें पुरुषों को 16 और महिलाओं को साड़ी पहनना अनिवार्य होगा। मंदिर समिति प्रशासक गणेश धाकड़ के अनुसार भस्म आरती के दौरान पंडे पुजारियों को छोड़कर किसी को भी प्रवेश नहीं दिया।
सबसे महत्वपूर्ण तो यह है कि माननीय कलेक्टर महोदय के निर्देशानुसार ये तकरीबन 2 साल के बाद में गर्भगृह चालू हो रहा है। बाबा की असीम अनुकंपा है और इसमें मंदिर प्रशासन द्वारा कुछ गाइडलाइन जारी की गई हैं। उसमें कोरोना कोविड का पालन करते हुए, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते हुए, मास्क और सैनिटाइजिंग को लेते हुए गर्भगृह में प्रवेश चालू किया जाएगा। या इसमें तकरीबन मॉर्निंग में एक समय, दोपहर में 1 से 3 और शाम को 8 से 9, ये 3 समय प्रोटोकॉल के लिए 3 घंटे निर्धारित किए गए हैं। ये पुजारी पुरोहितों के जो यजमान हैं वो लोग रहेंगे और रुद्र अभिषेक के अभी जो रुद्र अभिषेक कराएंगे, लघु रुद्र और महामृत्युंजय जय, उनको भी गर्भगृह में प्रवेश की अनुमति रहेगी और प्रोटोकॉल के माध्यम से जो श्रद्धालु आते हैं उनको 1500 की रहेगी। इसमें ये कि हम धीरे धीरे जिग जैग में श्रद्धालुओं को लाएंगे, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए उनको दर्शन कराएंगे। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये क्राउड को देखते हुए, भीड़ को देखते हुए जो 3 घंटे को देख रहे हैं उस समय जो बाकी के समय है उस समय आम श्रद्धालुओं को भी प्रवेश दिया जाएगा। वो सब ये समय हमारे विवेक पर ये देखेंगे कि कुछ समय क्राउड कितनी है, उसी हिसाब से उसमें प्रवेश देंगे।
खाद्य विभाग की टीम ने मिलावटी की आशंका में नागदा में बड़ी मात्रा में मावा जब्त किया है। 2 गाड़ियों में भरकर यह मावा नागदा के रास्ते मुंबई भेजने की तैयारी थी। जब्त मावे की मात्रा 2000 किलो से ज्यादा है। दरअसल खाद्य विभाग के अधिकारियों को मिलावटी मावा नागदा के रास्ते मुंबई ले जाने की जानकारी मिली थी। अधिकारियों ने 2 लोडिंग वाहन रोके और तलाशी ली तो इनमें मावे की टोकरियां भरी थी। एक वाहन 53 और दूसरे में 32 टोकरियों में मावा भरा था। वाहन चालक मावे के बारे में ठीक से जवाब नहीं दे सके। मावा कड़क था और आशंका है कि इसे फ्रीजर या कोल्ड स्टोरेज से निकालकर मुंबई भेजा जा रहा था। अधिकारियों ने मावा जब्त कर लिया है और सैंपल लिए हैं। सैंपलों को जांच के लिए प्रयोगशाला भेजा जा रहा है। वहां से रिपोर्ट आने के बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी।
किससे लिया मैं पूछ रहा हूँ। मतलब मैं तुम्हें अभी कोई सामान दूंगा यार उन्हें दे देना, तो मुझसे कुछ पता तो पूछोगे ना कि आप कौन हो, क्या हो, कुछ आईडी वाईडी कुछ नहीं। मैं कुछ भी रख के भेज मैं क्या कह रहा हूँ कि मैं AK-47 के टुकड़े करके तुम्हें बुक करा के भेज दूँ, तो मैं वही पूछ रहा हूँ किसका है।
वो लोग आते हैं ना सब बुकिंग कराने के लिए। अरे नहीं नहीं,
कालिदास अकादमी परिसर में लगे हस्तशिल्प मेले में उज्जैन की गंदगी की झांकी भी प्रदर्शित हो रही है। पूरे परिसर में कचरे का ढेर लगा है और लोग यहां नहा रहे हैं। ये हाल तब है जबकि हाल ही में स्वच्छता सर्वेक्षण में उज्जैन ने 3 से 10 लाख की आबादी वाले शहरों में देश में 5वां स्थान हासिल किया है। पिछले सप्ताह ही संभागायुक्त, निगम आयुक्त और उपायुक्त राष्ट्रपति के हाथों पुरस्कार लेकर लौटे हैं। 1 से 10 दिसंबर तक लगे हस्तशिल्प मेले में 15 राज्यों के कलाकार अपने उत्पादों को लेकर आए हैं और इनके बीच उज्जैन की गंदगी की झांकी भी मेले में प्रदर्शित की जा रही है। मेले में लगाए कूड़ेदान खाली नहीं हो रहे और इनकी गंदगी फैली हुई है। लोग मेले में लगे स्टॉल के पीछे ही नहा रहे हैं, कपड़े धो रहे हैं और गंदगी कर रहे हैं। इन्हें देखने वाला कोई नहीं है। ऐसे में मेले में पसरी गंदगी शहर के सफाई अवार्ड पर सवाल उठा रही है।
नहा लो, सब कर लो, मैं सब वीडियो बनाऊंगी यहाँ के।
Sorry madam,
तो सब यहाँ के वीडियो सबके सब तुम्हारे न्यूज़ों पे जाएंगे, ये
sorry madam, sorry बोलते।
समाचार में दूंगी तुम्हारे सबका। ये अरे अभी दोपहर की न्यूज़ में दूंगी ये मैं।
ये क्या गंदगी मचाई है, बाप रे बाप।
बड़नगर के फतेहपुर की पटवारी पूजा परिहार द्वारा नामांतरण के मामले में घूस लेने के मामले में एसडीएम निधि सिंह ने कहा कि स्टिंग मामले की जांच की जा रही है। कलेक्टर साहब के संज्ञान में यह मामला है, जांच पूरी करके रिपोर्ट कलेक्टर को दी जाएगी। गौरतलब है कि फतेहपुर की पटवारी पूजा परिहार का वीडियो वायरल हुआ है। इसे लेकर बड़नगर तहसील में हलचल मची हुई है। कलेक्टर ने मामले में जांच का आदेश दिया है। एसडीएम निधि सिंह मामले की जांच कर रही है। उन्होंने मीडिया को बताया कि अभी जांच जारी है, इसमें जो भी तथ्य सामने आएंगे उसका प्रतिवेदन कलेक्टर साहब को भेजा जाएगा। जहां तक मीडिया कर्मियों को लेकर पटवारी द्वारा अपशब्द कहने के मामले में जो भी उचित कार्रवाई होगी वह की जाएगी।
विजय कंस्ट्रक्शन, मकान नहीं आशियाना करते हैं हम तैयार। ग्राहकों का 11 सालों का विश्वास, सर्व सुविधा युक्त 6 प्रोजेक्ट्स हो चुके हैं हमारे द्वारा पूर्ण विकसित। प्लॉट, रो हाउस, बंगलो सब है यहाँ, तो शहर के प्रमुख स्थानों में खरीदे अपना आशियाना। Atharva enclave Indore road, Sethi Nagar main city area, Shanti Niketan Dewas road, Vasant Vihar Nanakheda पर है प्लॉट और मकान मौजूद। चूड़ी सड़क के boundary wall, drainage system, garden और भी कई सुविधा है उपलब्ध। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 8889904126, 8003923001। हमारा पता शॉप 129 C21 mall, Nanakheda, Ujjain. Tarana के भाजपा मंडल अध्यक्ष praveen palotra की गिरफ्तारी को लेकर कांग्रेस ने रविवार को पुलिस थाने के सामने प्रदर्शन किया। कांग्रेसियों ने कहा कि भाजपाइयों की गुंडागर्दी इस कदर बढ़ गई है कि अधिकारी कर्मचारी काम करने से डर रहे हैं, वह अवकाश लेकर अपने घरों में बैठे हैं। भाजपा मंडल praveen palotra ने पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी के अधिकारियों को न सिर्फ धमकाया बल्कि गालियां तक दी। वायरल वीडियो में पालोत्रा यह कहता दिख रहा है कि वह तराना का विधायक, सांसद और सीएम है। पालोत्रा ने पिछले दिनों विद्युत वितरण कंपनी के दफ्तर में तोड़फोड़ भी की थी। ब्लॉक कांग्रेस कमेटी ने अध्यक्ष गजराज सिंह के नेतृत्व में रविवार को थाने के सामने डेरा तंबू गाड़ दिया। इसमें कांग्रेसियों ने मांग की कि पालोत्रा की तत्काल गिरफ्तारी की जाए। गजराज सिंह ने बताया कि भाजपा मंडल अध्यक्ष praveen palotra और उनके साथियों ने विद्युत वितरण कंपनी दफ्तर में तोड़फोड़ की। अब हालत यह है कि अधिकारी तराना में काम नहीं करना चाहते। सिंह ने कहा कि ये अधिकारी को कुछ नहीं समझते, वह पुलिस को कुछ नहीं समझते। पुलिस भाजपा की गुलामी कर रही है। आज लोग बहुत परेशान हैं। लोगों के समर्थन में कांग्रेस ने प्रदर्शन किया है।
बंद करो, बंद करो, बंद करो। इंकलाब जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद।
ये भाजपा के मंडल अध्यक्ष praveen palotra और उनके साथी लोगों ने विगत 8-10 दिन पहले बिजली बोर्ड के ऑफिस में घुस के वहाँ पे तोड़ फोड़ करी, पूरी खिड़कियाँ तोड़ दी, कुर्सी टेबल तोड़ दी और कर्मचारियों के साथ मारपीट करी। डी साहब को भी गालियाँ दी, सुपरवाइजर को गालियाँ दी और दादागिरी पूर्वक वो अपना तानाशाही तरीके से पुलिस ने 2 आदमी को गिरफ्तार कर लिया। बाकी जो आरोपी है उनको अभी तक पकड़ नहीं रही है। अधिकारियों को तो एक कठपुतली समझते हैं, पुलिस इनके सामने एक मजाक बनी हुई है। पुलिस का जो अपमान जो हो रहा है, हम तो पुलिस की जो इज्जत करते हैं, आज पहली बार ऐसा लगने लगा है कि भाजपा के लोग पुलिस को किस कठपुतली की तरह उपयोग करते हैं। ये उनकी गुलामी है, पुलिस वाले उनकी गुलामी कर रहे हैं। और गरीब आदमी कोई लपेटे में आ जाए तो उसको खा जाए बिल्कुल। यही बात जो है, और रोज गालियाँ मोबाइल पे उनके वीडियो वायरल हो रहे हैं, गाली गलौज अधिकारियों को कर रहे हैं। और अब छोटा सा कार्यकर्ता कहीं की बात यदि कर बोल देता तो पुलिस उसके साथ तानाशाही ऐसी करती है जैसे कोई खा जाएगा उसको। उन सब बात को ध्यान में रखते हुए सभी लोगों की तरफ से हमारे को खबर आई, उस खबर को ध्यान में रखते हुए ये जो अधिकारी कर्मचारी लोग इतने भयभीत थे, उनके बचाव में कांग्रेस पार्टी ने थाना का घेराव किया है।
श्री सिंथेटिक्स के बाहर ट्रक ड्राइवर को लूटने वाले बदमाशों से पुलिस रिमांड में चौंकाने वाला खुलासा हुआ है। लूट में शामिल दो आरोपी मानव तस्करी में भी शामिल थे। पवासा पुलिस के मुताबिक ट्रक ड्राइवर रामजी लाल को लूटने की घटना में पुलिस ने जितेंद्र निवासी पंचकुआ, अरविंद मीणा और मुकेश मीणा को गिरफ्तार किया था। आरोपियों को कोर्ट में पेश किया गया, जहां से उन्हें एक दिन की रिमांड पर सौंपा गया। पूछताछ में पुलिस को पता चला कि अरविंद और मुकेश मीणा दोनों भाई हैं और मूलतः गुना के रहने वाले हैं। दोनों युवतियों की खरीद फरोख्त में शामिल हैं। उनके खिलाफ गुना में भी मानव तस्करी के केस दर्ज हैं। आरोपियों के अन्य प्रदेशों में अपराध दर्ज होने की जानकारी मिली है, जिसकी पुलिस पुष्टि करने में जुटी है। मैजिक में बैठकर भाई के साथ कॉलेज आई छात्रा लापता हो गई। वह कॉलेज पहुंचने के 15 मिनट बाद एक युवक के साथ बाइक पर बैठकर कहीं चली गई। छात्रा के परिजनों ने देवास गेट थाने में शिकायत की है। पुलिस के मुताबिक काजल पिता राजेश प्रजापत उम्र 19 वर्ष निवासी इंदिरा नगर कालिदास कॉलेज में अध्ययनरत है। वह शनिवार को अपने भाई अभिषेक के साथ मैजिक से कॉलेज आई थी। उसने भाई को जाने को कहा और कॉलेज के अंदर चली गई। अभिषेक कुछ देर कॉलेज के बाहर ही खड़ा रहा। कुछ देर बाद छात्रा एक युवक के साथ बाइक से निकली और मालीपुरा की ओर चली गई। इसके बाद परिजनों ने रात तक उसकी तलाश की, लेकिन पता नहीं चला। इसके बाद थाने पहुंचकर पुलिस को शिकायत दर्ज करवाई। इंगोरिया में 50 रुपए ज्यादा कीमत पर गैस सिलेंडर बेचे जा रहे थे। इंगोरिया की इंडियन ग्रामीण वितरक गैस एजेंसी से ये सिलेंडर लाए गए थे। मौके से 14 गैस सिलेंडर बरामद किए गए। लोकेश कुशवाहा नामक व्यक्ति से 13 डायरियां भी बरामद की गई। इनमें से 12 इंगोरिया गैस एजेंसी और एक जय गैस एजेंसी उज्जैन की थी। लोकेश कुशवाहा के खिलाफ आवश्यक वस्तु अधिनियम के तहत प्रकरण दर्ज किया गया है। होमगार्ड स्थापना दिवस सोमवार को होगा। मुख्य आयोजन होमगार्ड कार्यालय नागझिरी में सुबह 9 बजे होगा। इस मौके पर परेड होगी। संभागायुक्त संदीप यादव अतिथि होंगे। त्रिस्तरीय पंचायती चुनाव को लेकर आचार संहिता लागू हो गई है। चुनाव 6 जनवरी से 16 फरवरी के बीच 3 चरणों में होंगे। प्रशासन ने चुनाव की तैयारी शुरू कर दी है। साल की अंतिम लोक अदालत 11 दिसंबर को होगी। नेशनल लोक अदालत के लिए 41 खंड पीठों का गठन किया गया है। इसमें चेक बाउंस के प्रकरण प्रमुखता से रखे जाएंगे। गेहूं खरपतवार नियंत्रण के लिए कृषि विभाग ने निर्देश जारी कर दिए हैं। उप संचालक RPS नायक ने बताया कि सुबह के समय खेत में हल्की सिंचाई करनी चाहिए। सनातन धर्म परिषद की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में गाय को राष्ट्रमाता का दर्जा देने की मांग की गई। ऐसा नहीं करने पर भाजपा को परिणाम भुगतने की चेतावनी दी। जाट समाज के चुनाव अंकपात स्थित धर्मशाला में हुए। इसमें देवराव ठोलिया अध्यक्ष चुने गए। नई पहल नई सोच संस्था ने नेत्र परीक्षण शिविर में 470 चश्मों का वितरण किया। इस दौरान 15 लोगों का चयन मोतियाबिंद ऑपरेशन के लिए किया गया। लॉन्ड्री से कपड़े लेकर अपने बच्चे के साथ घर आ रहे जीवाजीगंज टीआई की एक्टिवा पुलिस लाइन में फिसल गई। उन्हें अस्पताल में भर्ती किया है। मिली जानकारी के मुताबिक रविवार सुबह 11 बजे जीवाजीगंज टीआई गगन बादल अपने बच्चे के साथ एक्टिवा लेकर लॉन्ड्री से कपड़े लेने गए थे। वापस लौटते समय पुलिस लाइन में ब्रेक लगाने पर उनकी एक्टिवा फिसल गई, जिससे वे गिर गए और कोहनी में चोट आई। उन्हें फ्रीगंज स्थित निजी ऑर्थो हॉस्पिटल में भर्ती किया है।
तो आपने देखा अभय न्यूज का आज का बुलेटिन। अगर खबरों को लेकर आपके पास कोई फीडबैक है तो हमें जरूर बताइएगा। कल फिर मिलेंगे इसी समय। नमस्कार।